और अ, कुछ लोगों को जैसे सेक्सुअल डिसऑर्डर ऐसा रहता है कि उनकी इच्छा ही नहीं होती है, हाइपोएक्टिव जिसे हम बोलते हैं।
हुँ।
अ, अगर उसका कोई फिजिकल कॉज़ नहीं हो, तो मतलब कैसे हम इसको डिस्क्राइब करेंगे?
हुँ। अगर फिज़िकल कोई कॉज़ नहीं है, तो हमें उसके अ, साइकोलॉजिकल कॉज़ेज़ को एड्रेस करना पड़ेगा, तो हमें थोड़ी-सी हिस्ट्री ज़्यादा डिटेल में लेनी पड़ेगी, जिसमें उनको हमें अ, चाइल्डहुड से स्टार्ट करना पड़ेगा। कई बार अ, सेक्सुअल अब्यूज़ की हिस्ट्री होती है, जिसको अ, यौन उत्पीड़न जैसे बोलते हैं, कई बार बचपन में ही किसी का बैड एक्सपीरियंस रहा होता है, कि जैसे हम बताते हैं कि बचपन में बच्चों को बताओ गुड टच, बैड टच। तो अ, अब फैमिली मेंबर से या कोई अनजान व्यक्ति ने कभी उनको बचपन में उस पार्ट पे छेड़ा हो, तो अ, बड़े होकर उनके दिमाग में भी कुंठा-सी बनी रहती है कि इस बात को कभी वो अपने पेरेंट्स से शेयर नहीं किया होता या आगे उनको ये डर रहता है कि कहीं उनके पार्टनर को मान लो कोई किसी का रेप केस है या कुछ भी किसी तरह की सेक्सुअल प्रॉब्लम रही है, तो वो मन में एक फ़ियर फैक्टर के कारण वो इच्छा इच्छा की कमी हो जाती है। और दूसरा अ, जो अगर ऐसी साइकोलॉजिकल ये फैक्टर है तो हमें उसके बारे में पहले उससे बात करनी पड़ेगी, उसको सेक्सुअल एनाटॉमी बताना और उसको सेक्स थेरेपी देना। मतलब साइकोलॉजिकली उसको सेक्स अ, साइकोलॉजिकली उसको ट्रीट करना और साथ में सेक्स थेरेपी के बारे में बताना जिसमें हम टाइमली उनको अ, इच्छा बढ़ाने के लिए किस तरह से आगे बढ़ना चाहिए, लोकल क्या उसको एप्लीकेशन करनी चाहिए या किस तरह से सोच के मीन्स किस तरह के एनवायरनमेंट में जाना चाहिए। जैसे कि अगर इच्छा बढ़ाने के लिए होता है कि हॉट वाटर बाथ लें, ल्यूकवार्म वाटर से अ, वैसे बाथ लें और अपने जेनिटल्स को स्टिमुलेट करें। तो अगर इच्छा नहीं भी हो रही तो वह नर्व्स उनकी एक्साइट हो जाती हैं, उसके कारण वो उनका इच्छा करनी शुरू हो जाती है। तो अ, ये चीज़ का अ, ध्यान रखना काफ़ी ज़रूरी है और फिज़िकल फैक्टर भी अगर किसी में है, हाइपोएक्टिव डिस अ, डिसऑर्डर है अगर किसी को फिज़िकल रीज़न के कारण भी है, तो भी उसको साइकोलॉजिकल सपोर्ट देना बहुत ज़रूरी है, तभी उसको अ, she will try to overcome मतलब वो उसकी उस प्रॉब्लम को पार कर सकती हैं और प्रॉपरली सेक्सुअल एक्टिविटी में इन्वॉल्वमेंट हो सकती है। और एक इम्पोर्टेंट बात, जब हाइपोएक्टिव डिज़ायर डिसऑर्डर होता है, तो ऐसे में हमें उसके पार्टनर को अलग से पूछना चाहिए। मतलब अगर हम पेशेंट की काउंसलिंग करें तो पेशेंट की इंडिविजुअल काउंसलिंग, पार्टनर की काउंसलिंग एंड उसके बाद couples counselling, that will help a lot. कि पति-पत्नी को दोनों को बुला के या पार्टनर के साथ बुला के हम उसके बारे में उनसे बात करें, तो उससे अ, काफ़ी समस्या का समाधान मिलता है। और अक्सर इस समस्या के साथ उनके पार्टनर ही उनको लेके आते हैं कि इसका बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं है, उससे मेरी लाइफ़ स्पॉइल हो रही है और मुझे हमेशा स्ट्रेस रहता है इस चीज़ को लेके। तो अगर डिज़ायर कम है, उसके कारण उसकी पर्सनल और पार्टनर दोनों को डिस्ट्रेस हो रहा है, दोनों को मानसिक संवेदना हो रही है, तो दैट मस्ट बी ट्रीटेड. और अगर दोनों ही एक तरह से चल रहे हैं तो फिर अगर हम दोनों एडजस्ट कर लेते हैं तो फिर कोई दिक्कत की बात नहीं है।